दोस्तों, Migraine की जो प्रॉब्लम होती है वो एक प्रकार की यूनिलेटरल हेडेक की प्रॉब्लम आती है, यानी कि आपको या तो आपके आ, सर में किसी एक पॉइंट पे पेन होगा या फिर आधे सर में दर्द होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे टैबलेट के बारे में जो Migraine के अंदर में यूज़ में आती है। इसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है, लेकिन इसके ऊपर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई जिसके बारे में हम लोग लास्ट में बात करेंगे। दोस्तों, ये टैबलेट है सुमिनाट टैबलेट, जो इसका ब्रांड नेम है। इसके अंदर जो साल्ट होता है वो है sumatriptan. Sumatriptan जो है वो एक प्रकार की Migraine में यूज़ होने वाली MEDICINE होती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे इसके बारे में कि इसकी कौन-कौन सी ब्रांड मार्केट में आती है, ये टैबलेट कैसे काम करती है Migraine के अंदर में, इसके अलावा इसके Side Effects क्या होते हैं, इसकी Dose क्या होती है और किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले अगर बात की जाए सुमिनाट टैबलेट के बारे में, तो ये टैबलेट एक प्रकार की ऐसी क्लास की MEDICINE है जिस क्लास को हम लोग selective serotonin receptor agonist के नाम से जानते हैं, यानी कि एक प्रकार का ये selective serotonin receptor agonist होता है। अगर इसके काम करने के तरीके की बात करें तो ये आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं आपके हेड के अंदर में, उनको नैरो कर देती है, यानी उनको सिकोड़ देती है। ऐसा सिकोड़ने से होता क्या है कि जो एक तरह से आप कह सकते हो जो सेंसेशन होती है वो डाउन हो जाती है हेड के अंदर में, ताकि जो दर्द हो वो ना हो। इसके अलावा दोस्तों ये स्टॉप करती है पेन सिग्नल्स को जो कि आपके ब्रेन में भेजे जाते हैं। अब कैसे ये करती है, तो ये ऐसे बहुत सारे नेचुरल सब्सटेंस जो कि पेन, Nausea और दूसरे सिम्टम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उन सभी केमिकल्स को ब्लॉक कर देती है। इस तरह से आपको हेडेक की प्रॉब्लम नहीं होती है, यानी Migraine की प्रॉब्लम नहीं होती है, और Migraine के साथ में जो दूसरी समस्याएं होती हैं वो नहीं होती हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही कि सुमिनाट के अंदर में जो साल्ट पाया जाता है वो एक प्रकार का selective serotonin receptor agonist होता है, जो कि है sumatriptan. अब अगर इसके हम लोग ब्रांड की बात करें तो मार्केट में सुमिनाट के अलावा भी बहुत सारी ब्रांड आती है, जैसे कि ये मार्केट के अंदर में Emijet के नाम से, Sumeday के नाम से, Sumitrex एंड Sumatan के नाम से आता है। इसके अलावा सुमिटॉप के नाम से भी मार्केट के अंदर आता है। तो बहुत सारी ब्रांड आती हैं जो भी आपको प्रिस्क्राइब की जाती हैं, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके यूजर्स के दोस्तों मैं बात करूँ तो मेनली इसका जो यूज़ किया जाता है वो हम लोग करते हैं Acute Migraine headache में, यानी हल्का फुल्का अगर आपको Migraine हो रहा है, अचानक से होने लगे, तो वहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पर इसे परमानेंटली रिस्ट्रिक्ट किया गया, यानी परमानेंटली आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, ऐसा डे बाय डे आपको यूज़ नहीं करना होता है। केवल एक्शन को काउंटर करने के लिए, जो भी आपको Migraine है उसको काउंटर करने के लिए इसका एक बार यूज़ किया जाता है। दोस्तों, Migraine एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें मैंने बताया ना आपको अभी शुरू में कि एक प्रकार का यूनिलेटरल हेडेक होता है, यानी कि आपको सर में पॉइंट में या फिर एक तरफ दर्द होता है और दर्द के साथ में Nausea vomiting आती है, यानी उकाई आती है, उल्टी हो सकती है, और लाइट और साउंड के प्रति आपको सेंसेशन यानी sensitivity भी महसूस होती है, अजीब सा लगता है। किसी भी एज में हो सकता है और किसी भी चीज़ के द्वारा ये ट्रिगर किया जा सकता है।
कुछ प्रिकॉशंस के बारे में दोस्तों मैं बात करूं, अगर आपको सुमिनाट टैबलेट दी जाती है तो ये करती क्या है? ये टैबलेट आपने सुना भी कि ये आपके ब्लड वेसल्स को नैरो करती है और ब्लड वेसल्स को नैरो करने की वजह से ये आपके Blood Pressure को बढ़ा सकती है, यानी कि ये BP को इंक्रीज करती है। तो आपको रेगुलरली BP चेक कराते रहना चाहिए अगर आप सुमिनाट टैबलेट यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों ऐसे पेशेंट्स जिनको किडनी की समस्या है, हार्ट की समस्या है, वेसल्स की समस्या है, ब्लड वेसल्स की समस्या है, BP की प्रॉब्लम है, उनको ये मेडिसिन नहीं दी जाती है। सख्त हिदायत दी जाती है कि उनको ये मेडिसिन नहीं दी जाए, नहीं तो उनके अंदर बहुत सारे Side Effects, बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। और अगर आप ये मेडिसिन अपने आप मन से ले रहे हैं तो बिल्कुल भी मत लें, बिना प्रिस्क्रिप्शन के मेडिसिन न लें, डॉक्टर से बात करें। और ये जो वीडियो है केवल आपकी जानकारी के लिए है, क्योंकि ये सुमिनाट टैबलेट जो है वो अगर आप बिना डॉक्टर की सलाह के लेते हैं, आपको क्या पता कि आपको क्या समस्या है। ठीक है, डॉक्टर के पास जाएंगे, वो आपको देख कर के बता देगा या फिर आपका टेस्ट करेगा, तो उसके बाद ये मेडिसिन आपको दी जाएगी। इस वजह से बिल्कुल ध्यान दें, बिल्कुल ध्यान रखें कि अपने मन से मेडिसिन यूज़ ना करें, नहीं तो बहुत सारे Side Effects देखने को मिलते हैं। नॉर्मली Side Effects की दोस्तों मैं बात करूँ तो इसके बहुत सारे Side Effects हो सकते हैं, पर कुछ Side Effects रेयर होते हैं जिन पर ध्यान नहीं दिया जाता, और कुछ होते हैं जैसे कि वो vomiting एंड Nausea हो सकती है, Burning sensation महसूस होती है, फ्लशिंग देखने को मिल सकती है, चेहरा लाल हो सकता है, जनरल discomfort आपको महसूस होती है, Itching या Urticaria हो सकता है, खुजली हो सकती है, शरीर पर रैशेस पड़ सकते हैं, इन्फ्लामेशन हो सकता है वेंस का, और लिप्स आपके, माउथ आपका ड्राई हो सकता है इसमें। इसके अलावा Skin peeling देखने को मिलती है, लेकिन ये तब जब आप बहुत अधिक मात्रा में यूज़ करते हैं। ठीक है, मैंने रेयर वाले नहीं लिए। इसके अलावा स्किन ड्राई होती है। तो दोस्तों ये जो होता है आ, कुछ इस तरह के Side Effects आते हैं जिसमें Muscles cramp भी है, यानी कि आपको ऐसा शरीर में दर्द भी हो सकता है, मसल्स ऐंठ सकती है। इसके अलावा ये जो Side Effects है बहुत कम समय के लिए होते हैं, अगर परसिस्ट करते हैं ज़्यादा समय के लिए तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। लास्ट में हम लोग दोस्तों बात करते हैं डोज के बारे में। तो यहाँ पे डोज जो होती है वो इसकी होती है 50 mg की BD, यानी सुबह और शाम 50-50 mg दी जाती है, या फिर आपको दिन भर में 100 mg की मेडिसिन ये दी जाती है। अब इस पर रिस्ट्रिक्शंस ये लगाई गई हैं कि ये टैबलेट आपको अपने मन से बिल्कुल यूज़ ना करना। इसके अलावा ये 200 mg से ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करना एक दिन में, और इस मेडिसिन को लगातार यूज़ नहीं करना है। केवल एक्शन जो भी आया, मतलब जो भी आपको सिम्टम्स है उनको काउंटर करने के लिए ही इस मेडिसिन का यूज़ करना है, क्योंकि इसके Side Effects ज़्यादा होते हैं तो आपको नुकसान कर सकती है। तो दोस्तों ये था वीडियो आज का जिसमें हम लोगों ने बात की इस टैबलेट के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा हेल्थ मुखिया चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी कर लीजिएगा।